bigg Boss season 14 के दौरान एक ऐसी कंटेस्टेंट सामने उभर कर आई घर के अंदर, जिसका फैंडम सच में काफ़ी बड़ा बन चुका है। मैं बात कर रही हूँ rubina की और उनके फैंडम रूबी हॉलिक्स की। दिन बर दिन ये नए नए सफलता के झंडे गाड़ते जा रहे हैं। rubina दिलैक बेशक सीजन 14 जीत कर बाहर आ चुकी हैं, लेकिन fans का जोश, रूबी हॉलिक्स का जोश कम नहीं हुआ है। और अब इन्होंने एक नया टारगेट सेट कर लिया है, क्योंकि आज इन्होंने एक टारगेट को टच करा है, एक माइलस्टोन को टच करा है। अब इनका जो अगला टारगेट है वो और भी बड़ा है। क्या किया है ऐसा इन्होंने, चलिए मैं आपको बताती हूँ। But in case if you have not subscribe to Desi Pataka, जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं और हाँ, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। वेल, दोस्तों, rubina Dilaik, hashtag rubina Dilaik Instagram पर अगर आप डालेंगे तो इसके 500 के यानी कि 5 लाख के जो है पोस्ट हो चुकी हैं। लेकिन अब जो fans का टारगेट है, रूबी हॉलिक्स का टारगेट है, क्योंकि ये रुकते नहीं हैं और मैंने ये देखा है कि ये अपने ही टारगेट को, अपने ही रिकॉर्ड को खुद तोड़ना पसंद करते हैं और यही वजह है कि अब ये 1 मिलियन करना चाहते हैं हैशटैग rubina दिलैक को ऑन इंस्टाग्राम। देखते हैं कितने दिनों में रूबी हॉलिक्स इस टारगेट को टच कर पाते हैं। लेकिन मैं आराधना पल पल की अपडेट आपको देती रहूंगी Desi pataka पर। आप मेरे साथ बने रहें, वीडियो को लाइक जरूर करना। बाय।